Hello guys, welcome back to another video. इस समय मैं हूं अपने होम जिम के अंदर और आज हम बात करेंगे बार्बल्स के बारे में। अगर आपको एक ही बारबल परचेज करना है और आपको एक क्वालिटी ऑप्शन चाहिए, ब्रांड से लेना है, तो आपको इजीली 20 से पच्चीस हज़ार रुपये स्पेंड करने होते हैं और इतने पैसों के अंदर आपको एक अच्छा बारबल मिल जाएगा। बट आपको किस तरीके का बारबल लेना चाहिए, बिकॉज बारबल भी आजकल 20-30 तरीके के आने लग गए हैं। आप किसी भी अच्छे जिम मैन्युफैक्चरर के पास जाओगे उसके पास इतने ऑप्शंस होंगे। तो आपको फिल्टर सेक्शन मिल जाएगा, जैसे आप कपड़ों की शॉपिंग करते हो जहाँ पे आप ओकेजन डालते हो, मटेरियल डालते हो, कलर डालते हो, फिर आपके प्रेफर्ड, अ, रिजल्ट्स आते हैं। ऐसे ही बारबल के अंदर भी आपको 2-3 ऑप्शन मिल जाएंगे फिल्टर करने के बाद। बट उनके बीच में भी आपको किस तरीके का बारबल लेना चाहिए या फिर किस ब्रांड से लेना चाहिए, तो आज हम इन दोनों बारबल्स के बारे में बात करेंगे। अ, किस प्राइस पे मुझे ये मिले थे, क्या स्पेसिफिकेशंस हैं इन दोनों बार्स के अंदर जो कि इसे डिफरेंट बनाते हैं, और किस एक्सरसाइज के लिए कौन सा बारबल मैं प्रेफर करता हूँ personally. So without wasting further time, let's get into it. So guys, let's start with the sfhealthtech barbell. ये सेम बारबल है जिस सेम ब्रांड की मैंने प्लेट्स ले रखी है और ये एक Multipurpose Barbell है, विच मीन्स आप इसके ऊपर मल्टीपल एक्सरसाइजेस कर सकते हो। इस बारबल की एग्जिस्टेंस आपको ओलंपिक वेट लिफ्टिंग फैसिलिटीज़ के अंदर या फिर CrossFit जिम्स के अंदर ज़्यादा देखने को मिलेगी। वहीं पे इस तरीके के बारबल्स यूज़ किए जाते हैं एंड इसके अंदर जो शाफ्ट मिलेगी वो काफ़ी थिन होती है। ये 28 mm की शाफ्ट डायमीटर के साथ आता है। डुअल नल मार्किंग मिल जाएगी आपको शाफ्ट के ऊपर। तो ये आगे वाला I P F null mark है, पीछे वाला I W F null mark है। सेंटर नलिंग इस बार के अंदर एब्सेंट रहती है, जिस वजह से आप अगर फ्रंट स्क्वाट्स करना चाहते हो या फिर क्लींस करना चाहते हो तो आपकी नेक स्क्रैच नहीं करती है और आप इसे मल्टीपल रेपिटेशंस, अ, जब आप कर रहे हो तब आप इस बार को यूज़ करते हो। नलिंग इस बारबल के अंदर काफ़ी माइल्ड आपको मिलेगी। ये 1.2 mm का डायमंड नल है और जो कोटिंग है इस बार के ऊपर जो कि ये ब्लैक कलर की दे रखी है, ये सिरोकेट कोटिंग है जो कि बहुत एक अच्छी कोटिंग होती है अगर आपको रस्ट से प्रोटेक्ट करना है अपने बार को। सेम तरीके की कोटिंग आपको, अ, गन्स के ऊपर भी देखने को मिलेगी और ये, अ, वाटर से या फिर ह्यूमिडिटी से आपके बार को प्रोटेक्ट करती है और इसके ऊपर रस्ट बहुत जल्दी नहीं आती है। स्लीव लेंथ आपको काफ़ी लंबी मिल जाती है, ये ऑलमोस्ट 17.5 इंचेस की स्लीव लेंथ है और ये आपको क्रोम कोटिंग के अंदर मिलेगी बिकॉज ये जो कोटिंग है वो स्क्रैच कर जाती है एंड ये, अ, स्क्रैच नहीं करती है, which is really advantageous. Sleeve rotation system आपको, अ, 6 निडल बेरिंग मिल जाती है, तो ये बहुत ही स्मूथली रोटेट करता है ये बार की स्लीव। तो इसको आप मोस्टली वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइज के अंदर ज़्यादा पसंद करोगे। So it's a really good bar अगर आप एक weight lifting type of exercises करते हो तो।
So now let's talk about our second option. ये है Siege fitness का चीफटेन powerlifting barbell. ये पावर लिफ्टिंग स्पेक्स का बार्बल है। तो अगर आपने पावर लिफ्टर्स को देखा है वो इसी तरीके के बार्बल ज़्यादा यूज़ करते हैं एंड ये पावर लिफ्टिंग कॉम्पिटिशन्स के अंदर ये बार्बल यूज़ किया जाता है। ये आपको पिछले बार से डिफरेंट नहीं लग रहा होगा बिकॉज इसका कलर भी सेम है, स्लीव का कलर भी सेम है, बट ये काफ़ी डिफरेंट है। इसके अंदर जो आपको शाफ्ट डायमीटर मिलेगा वो 29 mm का मिलेगा, विच मीन्स इसकी शाफ्ट ज़्यादा थिक है एक एम एम, और इसके अंदर जो नर्लिंग मिलेगी वो काफ़ी शार्प नर्लिंग है। आप इसे जहाँ से पकड़ोगे वहीं पर ये आपके हाथ के ऊपर निशान छोड़ देगा नल का। तो ये काफ़ी अग्रेसिव नल है, तो जिसके सॉफ्ट हैंड्स हैं उसके लिए ये थोड़ा एग्रेसिव रह सकता है। इसकी जो आपको नल मार्किंग मिलती है वो सिंगल नल मार्क मिलता है, I P F null mark. बीच में आपको सेंटर नल मिलता है जो कि बैक स्क्वाट्स करते समय काफ़ी अच्छी ग्रिप बनाएगा आपकी बैक के ऊपर, ताकि बार्बल फिसले नहीं आपकी बैक से। इसके अंदर जो ब्लैक कलर दे रखा है ये ई कोट कोटिंग दी गई है। पिछले वाले बार्बल के अंदर सिरोकेट कोटिंग थी। दोनों बहुत अच्छा रस्ट प्रोटेक्शन देते हैं, but E coat coating automobile industry में ज़्यादा यूज़ की जाती है और ये अपनी शाइन को बरकरार रखता है। स्लीव्स आपको इसकी लोडेबल लेंथ एक इंच थोड़ी कम मिलेगी, तो ये 16 इंचेस लोडेबल स्लीव लेंथ है, बट ये 50 एम एम मोटी ही स्लीव डायमीटर इसके अंदर आपको मिलेगा। और स्लीव के अंदर आपको बुशिंग देखने को मिलती है जो कि काफ़ी हार्ड रहता है, तो ये स्लीव ज़्यादा रोटेट नहीं करती है पिछले वाले बार जैसे ही, बिकॉज वेट लिफ्टिंग बार्स के अंदर आपको ज़्यादा रोटेशन चाहिए होता है और पावर लिफ्टिंग बार्स के अंदर आपको बस स्लीव घूम जाए, बस इतना ही नीडफुल रहता है। तो गाइज इन दोनों बार्बल में से कौन सा है एक बेस्ट बार्बल, डिपेंड करता है आपकी प्रेफरेंस के ऊपर। अगर आप एक पावर लिफ्टर हो और मेजरली तीन बड़ी लिफ्ट करते हो, स्क्वाट, बेंच एंड डेडलिफ्ट, और काफ़ी हैवी लिफ्ट करते हो, तब आपको एक पावर लिफ्टिंग बार ही परचेज करना चाहिए, इससे बेटर कुछ नहीं होता। बट अगर आप एक वेट लिफ्टर हो या फिर एक मिक्स एक्सरसाइज करते हो और आपको नहीं पता कि आपको बारबल को किस एक्सरसाइज के अंदर यूज़ करना है, तब आपको एक Multipurpose Barbell लेना चाहिए। ये हर एक्सरसाइज के लिए बनाया गया होता है, बट एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ एक्सरसाइज के लिए फोकस्ड नहीं होता। सो, इस बार्बल को मैं सिर्फ अपनी वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइज में ज़्यादा यूज़ करता हूँ, जहाँ पे मुझे एक अच्छा स्पिन चाहिए बार के अंदर और मैं स्नैचेस कर रहा हूँ या क्लीन्स कर रहा हूँ, तब ये बार्बल को मैं ज़्यादा प्रेफरेंस देता हूँ। इसके अंदर सेंटर नल प्रेजेंट नहीं है, तो मैं जब नेक के ऊपर बार्बल को रखता हूँ फ्रंट स्क्वाट्स के अंदर भी, तो मैं इसी बार्बल को यूज़ करता हूँ। बट जहाँ पे मैं बैक स्क्वाट्स करता हूँ या फिर बेंच प्रेस करता हूँ, तब मैं अपने powerlifting barbell को रैक के अंदर ले आता हूँ। इसकी जो नर्लिंग है वो काफ़ी शार्प है और जो इसकी शाफ्ट है वो थोड़ी थिक है, तो मेरे को एक अलग ही पुश मिलता है और नर्लिंग शार्प होने का एक अलग ही फील होता है। उसको कोई भी एक Multipurpose Barbell बीट नहीं कर सकता। तो जहाँ पे मुझे पावर लिफ्टिंग एक्सरसाइज करनी है, सिर्फ फ्रंट स्क्वाट को छोड़ के मैं अपना powerlifting barbell यूज़ करता हूँ। बाकी वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइज के अंदर powerlifting barbell आप यूज़ नहीं कर सकते। नर्लिंग इतनी शार्प है और जो स्लीव का रोटेशन है वो बहुत ही हार्ड है, तो ये आप डायनेमिक मूवमेंट में यूज़ नहीं कर पाओगे।
तो अगर आपको अपनी बेंच प्रेस मशीन के अंदर एक बार्बल डालना है, आपको डेडलिफ्ट के लिए एक बार्बल चाहिए या फिर स्क्वाट्स के लिए एक बार्बल चाहिए, आंखें बंद करके एक powerlifting barbell परचेज कर लीजिए। बट अगर आपको CrossFit जिम है आपका, वेट लिफ्टिंग एक्सरसाइज सिखाते हो आप लोग, तब आप एक Multipurpose Barbell ले लीजिए। ये बेंच प्रेस मशीन के अंदर भी डालना सही नहीं है, तो वहाँ पे भी आप एक स्पेशलाइज्ड बार्बल परचेज किए अपने लिए, चाहे आप वेट लिफ्टिंग बार्बल परचेज कीजिए या फिर एक powerlifting barbell परचेज कीजिए।